अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आज का हमारा टॉपिक है vitamin A. यानी हम बात करेंगे कि vitamin A होता क्या है, वो किन फूड्स के साथ खाना चाहिए, वो किन फूड्स में अवेलेबल होता है, vitamin A आपकी बॉडी में <clears throat> कौन कौन से फंक्शंस जो हैं वो परफॉर्म करता है। और इसके बाद हम बात करेंगे कि vitamin A जो है वो किन फूड्स में रिच होता है, कौन से ऐसे फूड हैं जो रिच हैं vitamin A में, जिनको खाने से आप vitamin A की जो मिकदार है अपनी बॉडी में वो पूरी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं vitamin A की। vitamin A जो है वो एक सोलुबल फैट सोलुबल vitamin है जो कि नेचुरली प्रेजेंट होता है बहुत सारे फूड्स में। नेचुरली प्रेजेंट होने का मतलब ये है जिस तरह के vitamin D है वो आपको जो है वो सनलाइट से लेना पड़ता है या उसके बहुत कम ऐसे फूड सोर्सेज हैं जो कि आपको आ, मिलते हैं, लेकिन vitamin A और बहुत सारे ऐसे vitamins हैं जो कि बहुत सारे फूड्स में नेचुरली प्रेजेंट हैं। इसीलिए vitamin A भी जो है वो बहुत सारे फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और डेयरी प्रोडक्ट्स में पाया जाता है, लेकिन वो हम आगे जाके बात करेंगे कि कौन कौन से फूड जो हैं वो रिच सोर्सेज हैं vitamin A का। तो जैसे मैंने आपको बताया vitamin A जो है वो फ़ैट सॉल्युबल vitamin है, इसीलिए हम अक्सर जब डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं आप vitamin A के सप्लीमेंट्स लें तो वो ये कहते हैं कि आप vitamin A को जो है वो अपने खाने के साथ खाएं। वो इस उसकी वजह यही है क्योंकि vitamin A जो है वो फै, एक फ़ैट सॉल्युबल vitamin है, इसीलिए उसको रिकमेंड किया जाता है कि आप खाने के साथ खाएं। खाने में आपके खाने में जो है वो फ़ैट होती है और फ़ैट और vitamin A जो है वो अच्छी तरह एब्जॉर्ब हो हो सकते हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि vitamin A के आपकी बॉडी में इंपॉर्टेंट फंक्शंस कौन कौन से हैं। vitamin A जो है वो वेरी नेसेसरी है आपकी नॉर्मल आई विजन के लिए। आपकी आई हेल्थ जो है वो डायरेक्टली एसोसिएटेड है आपकी vitamin A के साथ, क्योंकि vitamin A जो है वो बहुत से रोल प्ले करता है एंडोथीलियल सेल्स की प्रोडक्शन में और उसके अलावा सेल की सेहत, जो आपके सेल की जो है वो मेंटेनेंस में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसीलिए vitamin A जो है वो एसोसिएटेड है आपकी आई हेल्थ के साथ। और उसके बाद बात करते हैं आपका इम्यून सिस्टम। आपका इम्यून सिस्टम जो है वो अगेन जो है वो डिपेंडेंट है vitamin A के ऊपर, क्योंकि vitamin A जो है वो मेन रोल प्ले करता है सेल्स की प्रोडक्शन में और यही वजह है कि इम्यूनिटी में जो है वो vitamin A का मेजर रोल है। इसके अलावा रिप्रोडक्शन में रिप्रोडक्शन में भी क्योंकि आपके सेल जो हैं वो बनते हैं जिस्म के, न्यू बॉर्न बेबी जो होता है उसके ऑब्वियसली सेल बनते हैं, हमारी बॉडी की skin एक एक चीज़ जो है वो सेल पे मुश्तमिल है और vitamin A cell की प्रोडक्शन में बहुत अहम रोल अदा करता है, इसीलिए रिप्रोडक्शन में भी vitamin A का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और इसके साथ साथ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में अगेन वही एसोसिएटेड आ जाता है, क्योंकि ग्रोथ और डेवलपमेंट जितनी भी है आपके जिस्म का फूलना बढ़ना जो है वो एसोसिएटेड होता है सेल की रिप्रोडक्शन के साथ या सेल की डेवलपमेंट के साथ। इसके बाद बात करते हैं कि vitamin A के क्या काम करता है। हेल्प करता है टू for the proper functions of heart, lungs and other organs. Other organs में आपके पास जितने भी, अगर आप ब्रेन की बात करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आपके लंग्स जो हैं वो रीजनरेट होता रहता है हर वक्त के साथ साथ। इसी तरह से आपके हार्ट के जो सेल हैं वो भी जो है वो वक्त के साथ साथ रीजनरेट होते रहते हैं। इसी वजह से जो है vitamin A associated है आपके हार्ट के हेल्थ के साथ और साथ साथ में आपकी वेजल्स और आपके जितने भी न्यूरॉन्स हैं उनकी प्रोडक्शन में भी। तो अब हम बात करते हैं कि vitamin A हमारी बॉडी में बनता किस तरह से। vitamin A जो है वो बेसिकली प्रिकर्सर है कैरोटीनॉइड्स का। अब कैरोटीनॉइड्स जो हैं वो क्या होते हैं, वो एक तरह के कलर पिगमेंट होते हैं जिनमें पाया जाता है येलो कलर, ऑरेंज कलर या रेड कलर। यही वजह है कि हम बहुत सारी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को उनके कलर की बिना पे बताते हैं कि ये कलर जो है वो एसोसिएटेड है स्पेसिफिक कैटेगरी ऑफ vitamins के साथ। तो आपके पास जितने भी कैरोटीनॉइड्स हैं वो कलर पे मुश्तमिल होते हैं, उसमें रेड, ग्रीन या ऑरेंज कलर पाया जाता है। उसके बाद बात करते हैं कि ये किस तरह से आपकी बॉडी में कन्वर्ट होते हैं इनटू vitamin A. अब कैरोटीनॉइड्स जो हैं वो बीटा कैरोटीनॉइड्स या कैरोटीनॉइड्स जो हैं वो कन्वर्ट होते हैं आपकी बॉडी में vitamin A के साथ। अब हम बात करते हैं कि vitamin A के जो हैं वो रिच सोर्सेस कौन कौन से हैं। vitamin A जो है वो पाया जाता है फ़िश में, आपके ऑर्गन मीट्स में। जिस तरह आपको पता है कि बड़ी ईद पे अक्सर हम लीवर का गोश्त खाते हैं या आप कलेजी खाना पसंद करते हैं, तो ये जो है vitamin A के रिच सोर्सेज हैं। इसके साथ साथ कुछ डेयरी प्रोडक्ट्स हैं जिसमें आपके पास चीज़ और मिल्क आ जाता है। इसके साथ साथ अंडा जो है, अंडा बेहतरीन सोर्स है। आपके पास जितने भी तमाम vitamin हैं उसमें वो रिच होते हैं एग में। इसके बाद हम बात करते हैं कुछ ऐसी फ्रूट्स की जो रिच होते हैं vitamin A में। आपके पास जितने भी फ्रूट्स हैं वो सभी तकरीबन मैंगो, एप्रिकॉट्स और भी जितनी बेरीज़ हैं they are rich in vitamin A. और क्योंकि बेरीज़ जो हैं अपने कलर की वजह से फेमस हैं और वो रिच होती हैं vitamin A में। उसके बाद हम बात करते हैं कि vitamin A जो है वो आपके पास कुछ फोर्टिफाइड सीरियल्स में भी पाया जाता है, जो आपके पास मॉर्निंग सीरियल्स होते हैं, ब्रेकफास्ट सीरियल्स होते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि क्योंकि vitamin A naturally बहुत सारे फूड्स में पाया जाता है, तो आपको चाहिए कि आप इनको जो है वो अपनी डाइट में नेचुरली इस्तेमाल करें, फूड से लें, ना कि फोर्टिफाइड सीरियल से। क्योंकि जितने भी फोर्टिफाइड सीरियल्स होते हैं they are processed, और प्रोसेस्ड जो फूड है या कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो आपकी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। तो अगर आप चाहते हैं आप अपनी हेल्थ को मेंटेन रखें और जो है आपकी स्किन, आपके जितने भी बॉडी के सेल्स हैं और आपके बॉडी के जो मेन फंक्शंस हैं, जैसे आपकी इम्यूनिटी जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। ये सभी जो हैं आपके बॉडी के प्रोसीजर्स या प्रोसेसेस जो हैं वो डायरेक्टली एसोसिएटेड हैं vitamin A के साथ। तो आपको जो है वो अपनी डाइट में vitamin A को नेचुरल फूड सोर्सेज से जो है वो लेना चाहिए। इसके अलावा जो अगर हम बात करें कि इन्फेंट्स में या प्रेग्नेंट फीमेल्स में जो है वो vitamin A की मिकदार जो है वो बहुत ज़्यादा भी नहीं बढ़ती, लेकिन vitamin A का जो है वो बहुत ज़रूरी है आपकी रिप्रोडक्शन के लिए। तो अगर आप चाहते हैं आपकी फर्टिलिटी की हेल्थ भी बेहतर है तो उसके लिए भी जो है वो आपको vitamin A लेने की ज़रूरत है। तो बस ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने बात की है vitamin A के बारे में और बताया है कि किस तरह से vitamin A इम्पोर्टेंट है आपकी बॉडी में बहुत सारे मैकेनिज़्म को मेंटेन करने में, आपकी रिप्रोडक्शन में, आपके लंग्स की हेल्थ के लिए, आपकी किडनी की हेल्थ के लिए, इसके अलावा आपके इम्यून सिस्टम के लिए, क्योंकि vitamin A जो है वो सेल की जो रिप्रोडक्शन है उसमें बहुत हेल्प करता है और इसके साथ साथ आपकी आई हेल्थ को भी जो है वो मेंटेन करता है। तो अगर आपको मेरी वीडियो आज की अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।